नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। तो आज एक बार फिर हम हम हाजिर है एक नई जानकारी के साथ, यानी अभी राजस्थान में एक भर्ती है उसको क्या रीओपन किया गया है, उसके बारे में एक छोटी सी जानकारी आपके सामने क्या लेकर आए हैं। तो ये जो जानकारी ये Rajasthan Junior Engineer Recruitment 2020 के बारे में जो अभी क्या दोबारा इसको रीओपन किया गया है। कुछ स्टूडेंट्स ने पहले फॉर्म भर चुके थे, लेकिन अब दोबारा इसको रीओपन किया गया, तो इसके बारे में आज हम जानेंगे कि Rajasthan Junior Engineer जो रिक्वायरमेंट जूनियर है इसकी आपको सैलरी क्या है, इसका syllabus क्या है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसकी नई जो इंपॉर्टेंट डेट वगैरह वो क्या है, और भी कई जानकारी जो कि आप जानने के उत्सुक है, वो सभी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस आज की इस छोटी सी जानकारी को। तो अभी ये भर्ती निकाली गई, इसका नोटिफिकेशन आया है। तो राजस्थान अधीनस्थ एवं मंत्रालय मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड ने कनिष्ठ अभियंता जो के विभिन्न पदों के लिए भर्ती निकाली है। आप सभी को सूचित किया जाता है कि इस सरकारी भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आवश्यक जानकारी नोटिफिकेशन पढ़ लें, फिर आपको आवेदन करना है, क्योंकि हम जानते हैं एक छोटी सी गलती और बहुत बड़ी परेशानी बन जाती है। तो योग्य उम्मीदवार है वो क्या है, जो इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो इसका इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप वहां से क्या है इसको संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बाकी आपको मोटी मोटी जानकारी वो बता दी जाएगी। तो इसके बारे में देखते हैं, इस जॉब के बारे में एक संक्षिप्त विवरण देखते हैं। बोर्ड है वो कौन सा है, Rajasthan staff selection board Jaipur. Exam authority किसके पास है, R S M S B के R M S S B के पास, यानी Rajasthan subordinate and ministerial service selection board के पास क्या एग्जाम अथॉरिटी है इसकी। पोस्ट का नाम क्या है, junior engineer है। टोटल पोस्ट आपकी एक हज़ार चौवन है, कहीं आपको एक हज़ार अट्ठावन मिलेगी, कहीं आपको बारह सौ कुछ मिलेगी। तो इस तरह से क्या आपको अलग अलग दिखाई जा रही है। तो इसकी एक हज़ार चौवन पोस्ट है, ध्यान रखना। एग्जाम आपका होगा वो जून जुलाई के अंतर्गत होगा, अभी बता दूं आगे इसमें। तो जुलाई तक फॉर्म भरे जाएंगे, अगस्त तक इसका एग्जाम होगा। कैटेगरी ये क्या आपकी syllabus और एग्जाम पैटर्न के बारे में एक जानकारी है। अब बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो एप्लीकेशन स्टार्ट है वो कब है, पहले क्या थी चार मार्च से शुरू थी, लेकिन अब दोबारा इसको क्या रीओपन करने के बाद चौबीस जून से क्या है आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे सिविल जो ये junior engineer है इसके। अब बात करते हैं लास्ट डेट। तो लास्ट डेट पहले थी इसकी दो अप्रैल, लेकिन अब क्या है आठ जुलाई है, यानी आठ जुलाई तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। और एप्लीकेशन की भी क्या है, सेम ही डेट है, Application fee की भी सेम डेट है। अब बात करते हैं एग्जाम डेट की, तो आपका एग्जाम है वो जुलाई के एंड में और अगस्त तक के आपका ये एग्जाम है वो हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं Application fee के बारे में। तो जनरल ओबीसी क्रीमी लेयर है उनके साढ़े चार सौ रुपये, BC OBC non creamy layer की है साढ़े तीन सौ रुपये, एससी और एसटी की है ढाई सौ रुपये। और आपका जो फीस का जो भरने का तरीका है वो क्या होगा, आपको ऑनलाइन मोड से आपको क्या है ये फीस भरनी है। अब बात कर लेते हैं एज के बारे में। तो एज है वो मिनिमम अठारह वर्ष है और मैक्सिमम वो चालीस वर्ष है और आपको छूट भी दी जाएगी सरकारी नियमों के अनुसार। अब बात कर लेते हैं इसकी शैक्षणिक योग्यता क्या है। तो आपके पास क्या है, डिग्री या फिर डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियर में, वो भी क्या है एक सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कॉलेज या फिर संस्थान से आपके पास क्या है, डिग्री और डिप्लोमा होना चाहिए इंजीनियर में, ये आपको ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं पोस्ट डिटेल के बारे में। तो एक हज़ार चौवन पोस्ट आपकी जो टीएसपी एरिया में कितनी है, सौ पोस्ट है, और नॉन टीएसपी में नौ सौ चौवन पोस्ट है। इस तरह से आपकी एक हज़ार चौवन पोस्ट है वो टोटल है। अब बात करते हैं इसके चयन प्रक्रिया के बारे में। तो उम्मीदवार का चयन है वो दो चरण होंगे इसके। पहले आपकी लिखित परीक्षा होगी, फिर आपका इंटरव्यू होगा और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो ये तीन प्रक्रियाओं से आपका गुजरना होगा, फिर आपको क्या फाइनली जॉब है वो आपको मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो एग्जाम पैटर्न क्या है, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वो ये नीचे आपको दे रखा है किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले पार्ट ए होगा, इसमें आपसे जीके का होगा, जीके का होगा, इसमें राजस्थान जीके पूछा जाएगा आपसे, history of Rajasthan, art and culture, tradition, heritage and geography of Rajasthan. ये चालीस मार्क्स के आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। और जो पूरा समय होगा दोनों पार्ट का वो होगा आपका दो घंटे का। और इसके बाद आपका जो पार्ट बी होगा वो होगा आपका रिलेटिव सब्जेक्ट, यानी अगर सिविल इंजीनियर तो सिविल का होगा, इलेक्ट्रिकल तो इलेक्ट्रिकल का होगा। तो उससे क्या है अस्सी नंबर के आपसे क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। तो इस तरह से आपका एक सौ बीस नंबर का पेपर होगा ये, और आपको दो घंटे का क्या है इसमें आपको टाइम दिया जाएगा, यानी एक सौ बीस मिनट होंगे, एक सौ बीस क्वेश्चन होंगे। आपका इंटरव्यू होगा इसके बाद, ये अगर आप पास करो फिर आपका इंटरव्यू होगा कितने नंबर का होगा, तीस नंबर का आपका इंटरव्यू होगा। इस तरह से आपका डेढ़ सौ में से क्या आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके बाद उसके आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। अब बात कर लेते हैं कि एक सौ बीस परसेंट है वो एक सौ बीस परसेंट का होगा और अवधि होगी दो घंटे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। गलत उत्तर का आपका क्या है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। चार विकल्प के होंगे, यानी ये क्या बहुविकल्पी आपके क्वेश्चन होंगे। अब बात कर लेते हैं इसके syllabus के बारे में, यानी जनरल नॉलेज में क्या क्या आपसे पूछा जाएगा। तो जनरल नॉलेज में आपसे पूछा जाएगा राजस्थान की कला, राजस्थान का भूगोल, अर्थव्यवस्था, राजस्थान और भारत दोनों की, राजस्थान की संस्कृति और परंपराएं, राजस्थान का साहित्य, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की धरोहर आदि क्या है आपसे पूछे जाएंगे। आदि के संबंधित क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। अब बात कर लेते हैं सिविल इंजीनियर के बारे में, यानी जो सिविल इंजीनियर उसके बारे में कौन कौन से टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे एग्जाम में। Building technology and construction management, fluid machines, surveying, estimate costing, field engineering, क्या है, irrigation, water resource, structure theory, strength of materials, structure analysis और क्या है soil machine and foundation engineering, design of RC contract and machinery structure, design of steel structure, construction technology, AutoCAD civil engineer drawing. इसके बाद है सिविल इंजीनियर डिप्लोमा के लिए, तो डिप्लोमा के लिए building technology and construction management, surveying, estimating and costing, strength of materials, reinforce concrete design और irrigation and water resource, soil engineering, AutoCAD civil drawing. इसके बाद आपकी Rajasthan junior engineer electrical degree के लिए, डिग्री के लिए क्या बेसिक कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट होंगे, ऐसी फंडामेंटल्स होंगे, मेजरमेंट एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, इलेक्ट्रिकल मशीन्स होंगी, साइनोन्स मशीन्स होंगी, generation, transmission and distribution, estimate and costing, utilization of electrical energy, basic electronic. इसके बाद है इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा के लिए, तो डिप्लोमा के लिए क्या क्या होगा, power electronic drives, utilization of electrical power and traction और estimating, costing and designing of electrical installing installation, electronic design and driving, fundamental of control system, electronic machines और पावर सिस्टम, एनर्जी मैनेजमेंट। इसके बाद है मैकेनिकल डिग्री के लिए, डिग्री के लिए आप फ्लूइड मशीन्स, फ्लूइड मशीन और design of machine components material. इसके बाद होगा kinematic and dynamic of machines, turbo machines, AutoCAD mechanical engineer drawing, thermodynamic और हीट ट्रांसफर। इसके बाद है machine of solid stress and strain, machine drawings. इसके बाद है मैकेनिकल डिप्लोमा के लिए, तो डिप्लोमा के लिए वही है सेम आपका क्या क्या है, fluid machines, फिर है fluid machines, IC engines, theory of machines, AutoCAD mechanical engineering drawings, thermodynamic और क्या है मशीन ड्राइंग्स। इसके बाद अगर बात करते हैं इसके सैलरी के बारे में, यानी जो junior engineer है राजस्थान में, यानी RSMSSB की जो junior engineer की पोस्ट के लिए आपकी सैलरी क्या होगी, तो इसमें आपका पे लेवल 10 होगा, यानी 10 के आधार पर क्या आपको सैलरी दी जाएगी। आपकी सैलरी लगते ही होगी तैंतीस आठ तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये से क्या है शुरू होगी, यानी बहुत अच्छी सैलरी है इसमें, बहुत ही अच्छी पोस्ट है। अगर आप में योग्यता है इसके लिए सभी योग्यता पूरी करते हो जो भी आपसे मांग रखी है और आपकी एज है, यानी जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आप संपूर्ण शर्तें पूरी कर रहे हो तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरें। ये आपके पास एक अच्छा मौका है। राजस्थान भर्ती बोर्ड क्या आपको बहुत अच्छे मौके दे रहा है। अगर आप में योग्यता है तो आप ज़रूर इसको फील करें और फिर क्या आपको अच्छी तैयारी करनी है ताकि आप ये जॉब पास के इसमें वेतन देखिए आप तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये आपके शुरू हो गए, आगे बढ़ती बढ़ती भी एक बहुत अच्छे लेवल पर चल जाएगी आपकी सैलरी और आपकी एक क्या है अगर जॉब पाते हो तो आपकी अच्छी इज्जत होगी। अगर आप इस जॉब के बारे में कोई अन्य जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना है जो भी आप पूछना चाहते हैं। बाकी जीरो लेवल से लेकर हाई लेवल तक मैंने आपको सभी जानकारी इसके बारे में बता दी है। अगर फिर भी आपके मन में कोई शंका डाउट है तो आप जरूर पूछ सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक अगली जान, छोटी जानकारी के साथ। धन्यवाद।